अस्सलाव आईग्रम Moral Stories छीटी और कभूतर के कहानी एक बार खड़कती गर्मियों में एक छीटी को बहुत प्याज लगे हुई थी वो पानी की तलाश में एक नदी के किनारे पहुंच गई नदी में पानी पीने के लिए वो एक छोटी सी चटान पर छड़ गई और वहाँ पर वो फिसल गई और फिसलते हुए नदी में जा गिरे पानी के वहाँ ज़्यादा तेज होने से वो नदी में बहने लगे पास ही में एक पेड़ पर कभूतर बैटा हुआ था उसने चीटी को नदी में गिरते हुए देख लिया कभूतर ने जल्दी से एक पत्ता तोड़ा और नदी में चीटी के पास फेक दिया और चीटी उस पर चड़ गई कुछ देर बाद चीटी किनारे के वह पास आनी लगी और वह पत्ते से उतर कर सूकी जमीन पर आ गई उसने पेड़ की तरफ देख कर और कभूतर को दन्यवाद दिया शाम को उसी दिन एक शिकारी जाल लेके कभूतर को पकड़ने आया कभूतर पेड़ पर आराम कर रहती और उसको शिकारी के आने का कोई अंदाजा नहीं था चीटी ने शिकारी को देख लिया और जल्दी से पास जाके उसके पाउं पर जोर से काटा छीन्टी की काटने पर शिकारी के चीक निकल गई और कबूतर जाग गया और उड़ गया नाइतिक शिक्षा यही है कि कर बला हो बला अगर आप अच्छा करोगे तो आपके साथ भी अच्छा होगा If you do good, good will come to you